हाय फ्रेंड्स, मैं दीपा। आज मैं आई हूँ नोएडा में Green nursery में। ये सेक्टर 38 में है। जाने के लिए वैसे बहुत इजी है, उधर GIP mall के पास है ये nursery. और हर तरह का प्लांट्स आपको इधर से ख़रीदने को मिलेगा और रेट भी मुझे थोड़ा ठीक लगा वैसे। और गूगल मैप लोकेशन मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। वैसे एकदम रोड साइड में ही है, आपको गाड़ी वगैरह भी पार्क करने के लिए कोई दिक्कत नहीं होगा, आराम से nursery में पहुँच सकते हैं। और जो भी मेरे वीडियो फ्रीक्वेंटली देखते हैं और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि इससे जो मोटिवेशन मिलता है ना वो बहुत ज़्यादा है। और आपकी तरफ से कुछ सजेशन है तो वो भी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, मैं थोड़ा इम्प्रूव करने का भी कोशिश कर लूँगी। तो आइए देखते हैं ये nursery में क्या क्या प्लांट्स अवेलेबल है और इसका प्राइस वगैरह क्या क्या है। और इधर ना ऐसे थोड़ा सा एरिया में थोड़ा लैंडस्केपिंग करके वो बहुत अच्छे से बना के रखा है। और ये पेड़ आप देख लीजिए, ये ना इसका ये ब्रांच का जो डिस्ट्रीब्यूशन है मुझे बहुत अच्छा लगा। और इधर ऐसे हैंग में ऐसे प्लांट्स वगैरह हैंग करके रखा है, तो अगर आपके पास भी ऐसे स्पेस वगैरह है तो आप भी ऐसे बहुत सुंदर सा आपका गार्डन सेट कर सकते हैं। और ये पेड़ के नीचे आप थोड़ा शेड लविंग प्लांट्स रखिएगा तो वो बहुत अच्छे से ग्रो भी होता है। आ, ये Lucky bamboo है। Lucky bamboo वैसे आ, मिट्टी में लगा रखा है आ, और इसके नीचे भी ऐसे प्लांट्स ग्रो कर रखा है। आ, तो ये वाला प्लांट आपको मिलेगा फोर फिफ्टी रुपीज़ में। वैसे गिफ्टिंग पर्पज़ के लिए सब बहुत अच्छा है ये। और ये पिटोस्पोरम, ये भी थोड़ा सेरामिक पॉट में लगा हुआ है, ये प्लांट आपको मिलेगा सिक्स हंड्रेड में। और ये मधुकामिनी मुरैया प्लांट जो बोलते हैं वो ये थ्री हंड्रेड रुपीज़ का है, थोड़ा बड़ा पॉट में है ये। और ये एक टाइप का पाम है, ये हंड्रेड रुपीज़ का है। और ये फाइकस ट्रायंगुलरिस, ये बहुत अच्छा प्लांट है, बहुत जल्दी ख़राब भी नहीं होगा, आराम से ग्रो हो सकता है। और ये सब क्रासुला, क्रासुला आपको मिलेगा वन फिफ्टी रुपीज़ में। और ये स्वीट पोटैटो वाइन, ये आपको मिलेगा फोर्टी रुपीज़ में। ये तीनों वैरायटी अवेलेबल है इधर। और ये सब कोलियस, कोलियस आपको मिलेगा सिक्सटी रुपीज़ में। ये पॉट में मिलेगा आपको, अच्छे से ग्रोथ वाला प्लांट है। वैसे बहुत अच्छे अच्छे कलर्स भी अवेलेबल है। ऑलमोस्ट ऑल वेराइटीज़ जो दिल्ली में जो कॉमनली दिखते हैं वो सारे आपको इधर से ख़रीदने को मिलेगा। और ये प्लांट है इवोल्वुलस, जो ब्लू डेज बोलते हैं, हिंदी में विष्णुक्रांता भी बोलते हैं इसको। ये वन फिफ्टी रुपीज़ का प्लांट है। और ये हैंगिंग बास्केट्स के लिए भी बहुत अच्छा है, अच्छा हार्डी प्लांट है ये। और ये वाला प्लांट ये बड़ा सा पॉट में लगा हुआ है, ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का है। पूरा पॉट भर के बहुत अच्छे से ग्रो हो रखा है ये वाला। और इसका छोटा प्लांट आपको मिलेगा वन फिफ्टी रुपीज़ में। ये पाइन चीड जो बोलते हैं ये सेवन फिफ्टी रुपीज़ का है। और ये सीडम ये टू फिफ्टी रुपीज़ का है। ये सब ना हैंगिंग बास्केट्स के लिए बहुत अच्छा है। और ये वेरिएटेड वाला स्मॉल पॉली बैग में लगा हुआ है, ये भी एट्टी रुपीज़ का मिलेगा आपको। बहुत अच्छा प्लांट है। और ये बॉक्स वुड बॉक्सेस ये आपको मिलेगा सेवन फिफ्टी रुपीज़ में।
और ये शेफलरा बोनसाई बना रखा है, अभी थोड़ा कटिंग वगैरह करके रखा है इसलिए इतना अच्छा लुक नहीं आ रहा है इसमें। लेकिन अगर आप ना ख़रीद के वैसे बहुत अच्छे से मेंटेन करेगा तो बहुत सुंदर दिखेगा। Six thousand five hundred rupees का है ये वाला प्लांट। और ये भी फाइकस प्लांट है, इसमें ना एक पॉट में ट्वेल्व पीस ऐसे लगा रखा है प्लांट्स का। और ये two thousand five hundred rupees का है। बहुत अच्छे से फुल्ली ग्रो होके बहुत सुंदर लग रहा था ऐसे देख के। और ये सब बोनसाइज वैसे ड्रिफ्ट फूड में और छोटा ऐसे रॉक वगैरह रख के ना ऐसे अच्छे से बना रखा है। ये सारे प्लांट्स आपको मिलेगा सेवन हंड्रेड रुपीज़ में। और इसका रूट का फॉर्मेशन वगैरह आप देख सकते हैं। और ये सब सैकुलेंट्स और कैक्टस वगैरह है। ये सारे प्लांट्स वन फिफ्टी से लेके थ्री फिफ्टी तक रेंज में आपको मिलेगा। ये सारे सेरामिक पॉट में लगा हुआ है। और ये देख लीजिए कैक्टस का भी अच्छा कलेक्शन है इनके पास, आगे भी मैं और दिखाऊंगी आपको। और ये वाला ये युक्का प्लांट है, ये ना वैसे एक पॉट में दो प्लांट लगा रखा है और ये दोनों अलग अलग डायरेक्शन में ऐसे ग्रो करके रखा है। ये ऐसे आप देख सकते हैं इधर बांध के रख के अलग अलग ऐसे टाइप के, इसका दोनों ट्रंक ऐसे बीच में से जा रहे हैं। बहुत अच्छा लुक था। इसका प्राइस है थ्री थाउजेंड फाइव। और ऐसे सिंगोनियम का भी जो छोटा वाला पॉट में जो प्लांट्स अवेलेबल है ये सारे आपको मिलेगा हंड्रेड रुपीज़ में। और ये सब फिलोडेंड्रॉन का वैरायटीज़ है, ये भी वही सेम प्राइस है। ये सारे एक ही रेंज का प्लांट्स है। जो भी लीस्ट मेंटेनेंस प्लांट्स ग्रो करना चाहते हैं ना उनके लिए बहुत अच्छा ऑप्शन है ये सिंगोनियम प्लांट। अगर एक बार आप लगाया तो बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, आपके पास अच्छे से रहेगा और ज़्यादा बिल्कुल केयर नहीं डिमांड करते ये वाला प्लांट। और ये फर्न है, ये भी आपको हंड्रेड के रेंज में मिलेगा। और ये वेरीगेटेड जेड प्लांट ये आपको मिलेगा एट्टी रुपीज़ में। और ये सब सैकुलेंट्स का वैरायटीज़ है, ये भी आ, मैंने जैसे पहले बोला था वन फिफ्टी टू वन एटी तक रेंज में इधर का प्लांट्स। और ये सब कैक्टस है, कैक्टस भी बहुत अलग अलग टाइप का आपको इधर ख़रीदने को मिलेगा। ये सब आप देख लीजिए, बहुत प्यारा लग रहा था ऐसे। आ, ये कैक्टस वगैरह ना बहुत जल्दी से ख़राब नहीं होगा, जैसे सैकुलेंट्स ख़राब हो जाते हैं ऐसे कैक्टस इतना जल्दी ख़राब नहीं होता। आ, तो जो भी ऐसे इंटरेस्टेड है ऐसे प्लांट्स ग्रो करने का वो आराम से लगा सकता है ये सब। ये देख लीजिए, ये बनी ये कैक्टस है, ये बहुत ईजी है ये सब प्लांट्स ऐसे ग्रो करना। और ये अडीनियम, अडीनियम आपको मिलेगा सेवन फिफ्टी रुपीज़ में। और ये कैक्टस का दूसरा वैरायटी है, ये थोड़ा बड़ा पॉट में जो लगा रखा है ना, ये प्लांट आपको मिलेगा थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ में। और ये देख लीजिए, ये ना एक स्टोन का पीस वगैरह रख के बहुत अच्छे से डेकोर करके रखा है। और ये ऑरेंज टेकोमा प्लांट है, ये थोड़ा बड़ा प्लांट है, टू फिफ्टी रुपीज़ का है। और ये तनबर्जिया, ये नील जटी बोलते हैं इसको, थ्री फिफ्टी रुपीज़ का है वो प्लांट। और ये फाइकस टू फिफ्टी में मिलेगा। और ये लोरा पेटालम, ये थोड़ा पिंक शेड में है ये वाला प्लांट, ये आपको मिलेगा टू फिफ्टी रुपीज़ में। और ये अलमांडा, अलमांडा का बेल आपको मिलेगा वन फिफ्टी में।
और ये सारे शेफलरा सेवेंटी रुपीज़ से लेके ऊपर का रेंज में पॉट में थोड़ा प्राइस ज़्यादा होगा। और ये फर्न फर्न आपको टेन इंच पॉट में मिलेगा टू हंड्रेड रुपीज़ में और छोटा पूले बैग में सेवेंटी रुपीज़ से लेके अवेलेबल है। और ये शेफलरा छोटा पूले बैग में मिलेगा आपको सेवेंटी रुपीज़ में और पॉट में वन फिफ्टी रुपीज़ का है। और अरेलिया ये बड़ा पॉट में अच्छे से ग्रोथ वाला प्लांट आपको मिलेगा थ्री फिफ्टी का और छोटा पूले बैग में वन फिफ्टी। और ये वाला प्लांट ये भी बहुत प्यारा लग रहा था, नाम नहीं पता मुझे, ये ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का है। और ये सब अरेका पम अरेका पम आपको अच्छा हेल्दी प्लांट्स वन थर्टी से लेके मिलेगा। और इधर अराउंड ना सेवन फीट तक हाइट का भी प्लांट्स अवेलेबल है। और ये सिल्वर युका प्लांट ये वन फिफ्टी रुपीज़ का है। और ये गोल्डन फर्न ये आपको मिलेगा वन फिफ्टी रुपीज़ में। ये सिंगोनियम थोड़ा बड़ा पॉट में अवेलेबल है, ये वन फिफ्टी रुपीज़ का है। और ये जनाडू जनाडू आपको थोड़ा बड़ा पॉट में मिलेगा टू फिफ्टी रुपीज़ का। और ये सीलम ये आपको वन थर्टी का पड़ेगा। और ये एग्लोनिमा ये वन फिफ्टी रुपीज़ का है। और ये ड्रेसिना ड्रेसिना वैसे सेवेंटी रुपीज़ से स्टार्टिंग है प्राइस। और ये क्रासुला ओवेटा ये आपको मिलेगा एट्टी रुपीज़ में। और ये पीस लिली ये थोड़ा बड़ा लीफ वाला प्लांट है इम्पोर्टेड, ये फोर फिफ्टी रुपीज़ का है। और ये पेंडनस ये टू फिफ्टी का। और ये अरेलिया प्लांट है, ये टू हंड्रेड रुपीज़ का है। और ये भी दूसरा टाइप का अरेलिया है, पता नहीं मुझे भी समझ में नहीं आया। एक मरून कलर का एक लाइनिंग है इसका लीफ में ना। ये प्लांट है सिक्स फिफ्टी रुपीज़ में। इसका ग्रोथ वगैरह वैसे अच्छा है, बहुत सुंदर लग रहा था। और ये सब रैपिस पाम ये फोर हंड्रेड से एटीन हंड्रेड तक भी रेंज में आपको मिलेगा। बहुत बड़ा बड़ा प्लांट्स भी अवेलेबल है। ये पोट आप देख सकते हैं अराउंड फोर्टीन इंच से भी ज़्यादा ऐसे इसका विड्थ है। और ये ड्रेसिना विक्टोरिया ये आपको पड़ेगा टू फिफ्टी रुपीज़ में। ये सारे ड्रेसिना ये सब सेवेंटी एटी रुपीज़ का है। और ये पिटोस्पोरम ना थोड़ा बड़ा पॉट में अवेलेबल है। जो भी ऐसे वेरिएटेड लीव्स पसंद करते हैं ना उनके लिए बहुत अच्छा प्लांट है ये। अच्छा हार्डी प्लांट है, बहुत जल्दी ख़राब भी नहीं होता ये। और ये सब देख लीजिए, ये ना areca palm around seven feet तक इसका हाइट है। और ये सनाडू सेरामिक पॉट में लगा हुआ है, बहुत अच्छे से फुल्ली ग्रोथ वाला प्लांट है, ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का। और ये मरांडा ये टू फिफ्टी रुपीज़ का है। और ये रेड पाम ये ट्वेल्व हंड्रेड का है।
और इधर ना बहुत अलग अलग टाइप का पाम्स अवेलेबल है। आप ये देख लीजिए, थोड़ा येलो शेड वाला जो स्टेम होता है ना वो वाला पाम है। और ये ड्रेसेना आप देख लीजिए, ये ना अराउंड सेवन फीट हाइट हो गई इसका भी। वैसे मिट्टी में लगा हुआ है, बहुत प्यारा लग रहा था। अगर आपके पास भी ज़मीन है तो आप ऐसे लगा सकते हैं ऐसा वाला प्लांट सब। और इधर आपको तूजा प्लांट मिलेगा, ये हंड्रेड रुपीज़ का है। और ये सिसीनियम ये आपको मिलेगा टू हंड्रेड रुपीज़ में। और हर तरह का जो फ्रूटिंग प्लांट्स है वो भी अवेलेबल है। ये मैंगो प्लांट ग्राफ्टेड आपको मिलेगा वन फिफ्टी रुपीज़ का। और ये बेलपत्र ये आपको मिलेगा एट्टी में। और कड़ी पत्ता है फोर्टी रुपीज़ का। और ये रबर प्लांट ये आपको मिलेगा वन फिफ्टी में। और इधर तेज़पत्ता आपको मिलेगा वन फिफ्टी रुपीज़ में। और जामुन का प्लांट है वो एट्टी रुपीज़ का है। और गुआवा ग्राफ्टेड वाला वन फिफ्टी रुपीज़ में मिलेगा। और ऐसे बहुत अच्छे अच्छे प्लांट्स आपको इधर से ख़रीदने को मिलेगा। और जैसे मैंने बोला एकदम रोड साइड पे ही है, ज़्यादा आपको ढूँढने का भी ज़रूरत नहीं होगा, आ, बहुत ईज़िली आप इधर पहुंच सकते हैं। और ये एरिया के हिसाब से मुझे रेट थोड़ा रीज़नेबल लगा इधर का। तो सभी ये Nursery visit कर लीजिए, जो भी ऐसे नोएडा के आसपास के लोग हैं, आप आराम से इधर से आके गाड़ी वगैरह पार्क करके ना प्लांट्स खरीद सकते हैं। तो I think आप सबको वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you so much, thanks for watching.